प्रभु की स्तुति हो कि परमेश्वर ने फिर से हमें उसके वचनों को सीखने के लिए ये एक मौका दिया है। प्यारों, प्रभु का वचन सच में ऐसा है कि जो हमारे जीवनों को बदल देता है। हमारे जीवनों में हमारी खुद की यह गवाही है कि हमारी सोच, हमारा देखने का नजरिया, जीने का तरीका, सब कुछ परमेश्वर ने बदला। ऐसा नहीं कि कुछ कुछ बातें बदली, पर हर क्षेत्र में हमने बदलाव देखा है प्यारो। और कलीसिया के लिए प्रभु ने वचन का क्या महत्व रखा है, नहीं, आज हम ये समझना चाहते हैं कि एक विश्वासी के लिए परमेश्वर के वचन का महत्व क्या है, या तो एक विश्वासी के लिए वचन का मूल उद्देश्य क्या है। इस विषय पर हम आज प्रभु की बातों को सीखेंगे और समझेंगे प्यारों। सो क्या प्यारो आप लोग तैयार हो? मुझे विश्वास है कि सुनने वाले सभी लोग तैयार है और मैं आशा रखूंगा कि रखता हूं कि ये सीख कर आपके जीवन में कुछ नई बातें, कुछ नए बदलाव आप जरूर लाओगे और उसके लिए आप प्रयास करोगे, प्रयत्न करोगे। ठीक है, तो प्यारो वचन की ओर आगे बढ़े। यूहन्ना रचित सुसमाचार सत्रहवां अध्याय आप अपने Bible में अगर है तो खुला रखिएगा। मेरे ख्याल से स्क्रीन पर भी प्रभु के दास हमें शेयर करते हैं हमेशा, अगर आए तो वहां पर देखिएगा, पर वचन की ओर ध्यान ले जाइएगा और मेरे साथ रहिएगा। नहीं, प्रभु का वचन मैं बोल रहा हूं ये नहीं है, पर पवित्र आत्मा मेरे द्वारा बोल रहा है, है ना। ये परमेश्वर का वचन कोई इंसान नहीं बोलता है, हम ये ग्रहण करते हैं और जब प्रभु के वचन बोल रहे, प्रभु बोल रहा है, या तो प्रभु ने भेजा है, ये समझकर जब हम इसको ग्रहण करते हैं हम जरूर आशीषित होते हैं। पर अगर हम ये सोचते कि अच्छा ये तो ये बोल रहे, ये बोल रहे, वो बोल रहे, तो कई बार हम मिस हो जाते हैं प्रभु की अगुवाई को प्यारो। तो प्यारो, आज का वचन हर एक विश्वासी के लिए है और हर एक विश्वासी के लिए वचन का उद्देश्य क्या है। हम कई बार सीख चुके हैं वचन के बारे में, नहीं कि इस विषय पर कि वचन क्या है, वचन क्या करता है, विश्वासी के विश्वासी के जीवन में वचन क्या लाता है। हम सत्रहवां अध्याय और सत्रहवीं आयत में एक प्रार्थना की गई है और वो प्रार्थना है यीशु मसीह की महायाजकीय प्रार्थना। जब यीशु मसीह का अंतिम समय था, उसी समय में वो समय आए, उनका दुख सहन शुरू हो, उससे पहले उन्होंने यह प्रार्थना की थी और यह प्रार्थना को महायाजकीय प्रार्थना Bible में बोला गया है। और यहाँ सत्रहवां अध्याय सत्रहवीं आयत हम पढ़ेंगे। उन्होंने क्या प्रार्थना की?
लिखा है, सत्य के द्वारा उन्हें पवित्र कर, तेरा वचन सत्य है। क्या लिखा है? सत्य के द्वारा पवित्र कर। अब मैं आपको थोड़ा आगे उसका बैकग्राउंड सुनाना चाहूंगा। क्या लिखा है तेरहवीं आयत से, अब मैं तेरे पास आता हूं, सत्रहवां अध्याय और तेरहवीं आयत, अब मैं तेरे पास आता हूं और ये बातें जगत में कहता हूं कि वे कौन, वे जिनको परमेश्वर ने चुन लिया है, जो विश्वासी लोग हैं, जो प्रभु के संतान है, उनकी बातें है ना। तो उनके लिए ये बातों का वर्णन यहाँ पर इस प्रार्थना में किया है कि वे मेरा आनंद अपने में पूरा पाए। लिखा है पूरा पाए, और पूरा आनंद पाए, इसलिए क्या आगे किया है, मैंने तेरा वचन उन्हें पहुंचा दिया है। हालेलुया। हम पूरा आनंद परमेश्वर यीशु मसीह का पूरा आनंद हम पाए, और इसीलिए परमेश्वर ने कौन सी बात को माध्यम बनाया है? यस, उसके वचन को। बोलिए परमेश्वर के वचन को। यस, समझ सकते हो कितना महत्व रखता है। आगे लिखा है, मैंने तेरा वचन उन्हें पहुंचा दिया है और संसार ने उनसे बैर किया। संसार ने मतलब जो लोग यीशु मसीह के हुए नहीं है, यीशु मसीह से दूर है, नहीं, उनसे बैर किया, क्योंकि जैसा मैं संसार का नहीं वैसे वे वैसे ही वे भी संसार के नहीं। मतलब आप और मैं संसार में जी रहे हैं, पर प्रभु हमें क्या सिखाता है, प्रभु का वचन हमें क्या सिखाता है, हमारी वास्तविकता क्या है कि हम संसार के नहीं है। हेलो, सुन रहे हो आप लोग? हम संसार के नहीं है। आप मेरे पीछे कहे, मैं संसार का नहीं हूं। और लिखा है आगे, मैं यह विनती नहीं करता कि तू उन्हें जगत से उठा ले। अरे प्रभु, ये सब पिता, ये सब संकट में कहां पड़े, उनको उठा ले प्रभु तू। पर नहीं, वो इस संसार में, इस संकटों में रहकर हुई, रहते हुए भी जय पाना सीखे, इस संसारों से जूझना सीख ले, इस संघर्ष में लड़ाई लड़ना सीखे। और इसीलिए परमेश्वर ने अपने वचनों को भेजा कि कैसे रहना है इस संसार में, संसार के ना रहकर कैसे रहे, है ना। लिखा है कि परंतु यह कि तू उन्हें उस दुष्ट से बचाए रख, जैसे मैं संसार का नहीं वैसे वे भी संसार के नहीं, सत्य के द्वारा उन्हें पवित्र कर, है ना। पवित्रता वो है जो उसका वचन हमारे अंदर लाता है। हमारी आत्मा को पवित्र किया है उसने। जब हमने सुसमाचार सुना यीशु मसीह का और ग्रहण किया, उसने हमें अपना आत्मा दिया, पवित्र आत्मा हमारे हृदयों के भीतर रहने के लिए दिया। सो क्या है, उसने हमें अपना बना लिया, है ना। लास्ट संदेश में हमने सीखा था कि पवित्र आत्मा दिया जाना विश्वासी को क्या बताता है, तो ये बात, ये बात बताता है कि ये अब से मेरा बेटा है, मेरा पुत्र है, है ना। तो प्रभु ने क्या चाहा कि पुत्र वैसे के वैसे ना रहे, पर वो पवित्र बनते जाए, शुद्ध जीवन में आगे बढ़ते जाए। यहाँ जो शब्द है पवित्र का, उसके लिए सैंक्टिफाई शब्द लिखा है, और इसका मतलब होता है सेपरेट फ्रॉम प्रोफेन थिंग्स, ऐसी चीज है जो हमारे जीवन को अपवित्र करती है, नहीं, उनसे अपने आप को अलग करे और डेडिकेट टू गॉड। तो ये बात है कि वचन ही है जो एक विश्वासी को पवित्र जीवन की ओर ले जाता है। हालेलुया। सो क्या महत्व है, क्यों पवित्र? नहीं, आगे और भी एक आयत है, पंद्रहवा अध्याय और तीसरी आयत, वहां पर भी यही बात लिखी है। दाखलता, हम यीशु मसीह क्या है? दाखलता है और पिता किसान है, और हम लोग कौन है? विश्वासी लोग कौन है? डाली है। तो डालियों के लिए यहाँ पर क्या लिखा है? तुम तो उस वचन के कारण, तीसरी आयत, तुम तो उस वचन के कारण जो मैंने तुमसे कहा है शुद्ध हो। क्या है? तुम तो उस वचन के कारण जो मैंने तुमसे कहा है क्या हो? शुद्ध हो। मतलब शुद्धिकरण के लिए क्या है? अब यहां जो शुद्धिकरण है वो, वो शब्द है प्रूनिंग, मतलब छटनी, कटनी नहीं। कटनी का मतलब होता है कि काट के अलग कर देना, पर यहां पर है छटनी। क्यों छटनी? तो दूसरी आयत में पढ़े पंद्रह और दो, दो, जो डाली मुझ में है और नहीं फलती उसे वो काट डालता है, और जो फलती है उसे वह छांटता है। छांटना मतलब शुद्ध करना, ताकि और फले, मतलब और भी हमारे जीवन से फल आते जाए, हमारे जीवन से फल आए, उसके लिए परमेश्वर ने क्या बात रखी है? उसका वचन। प्यारो, हमारी प्रार्थना कई बार व्यर्थ प्रार्थनाएं हो जाती है। हम बिना समझे सोचे ये प्रार्थना करते रहते, प्रभु तेरा फल दे दे, तेरा फल दे दे, पर प्रभु ने तो वो फल हमारे अंदर रखे हैं, दिए हैं हमें, पर वो कब बाहर आएंगे, वो कब प्रदर्शित होंगे? जब हम हमारे जीवन को वचनों पर मनन करने के लिए समर्पित करेंगे। क्योंकि जब वचन का मनन किया जाता है तभी वचन को हम आत्मा में ग्रहण करते हैं।
वो ही समय होता है प्यारो जब हम पूरा ध्यान लगाते हैं और उसके वचन को ग्रहण करते हैं। तो वो नॉर्मल कैजुअल रीडिंग जो होता है ना, नहीं, उससे कुछ अलग है। देखिए, रीडिंग फेज है अलग-अलग, मैं ये मानता हूं। मेरा, मेरे जीवन का अभ्यास यह कहता है कि पढ़ने के भी अलग-अलग विभाग है, अलग-अलग फेजेस है। कि पहला फेज आयाम है, मतलब तुम कोई किताब की तरह किसी भी चीज को पढ़ सकते हो, Bible को भी किताब की तरह, अच्छा यहाँ पर ये लिखा है और इसलिए हमें ये पढ़ना चाहिए, हमें ये देखना चाहिए, हमें ये करना चाहिए, ऐसा ऐसा बोल, बोला जाता है। परमेश्वर हमें उसका वचन नहीं, हमें हम और भी फल है उसके लिए वचन हमारे आगे रखा है प्यारो। सो विश्वासी के जीवन के लिए और क्या बात है, वो सिर्फ प्रार्थना करता रहे प्रभु मुझे फल दे, आत्मा का फल दे, ये फल दे, प्रेम दे, आनंद दे, शांति दे, वो है। पर जब तक हम पढ़ेंगे नहीं, वचनों को समझेंगे नहीं, तब तक वे चीजें बाहर नहीं आएगी प्यारो। और ये ही एक माध्यम है जो विश्वासी के लिए प्रभु ने चुना है, है ना। विश्वासी के लिए प्रभु ने वचन को भेजा ही इसलिए गया है कि वो हम में आकर बसे, है ना। वचन को भेजा ही इसलिए गया है कि वो हम में बसे। अगर हम पिछ, पिछले कुछ अभ्यासों की ओर ध्यान दें तो मत्ती में अलग-अलग सुसमाचार में ये बात लिखी हुई है। वहां पर आप देख पाओगे कि क्या हुआ है। वहां चार किस्म की अलग-अलग जमीन है और चार अलग-अलग किस्म की जमीन पर क्या होता है? हाँ, उन जमीन, वो जमीन क्या है? वो जमीन है हमारा हृदय, हमारा हृदय। तो वहां पर बीज क्या है? बोने वाला बीज लेके निकला और उसने बोया, तो क्या है बीज? प्रभु का वचन। तो वचन को भेजा, primary purpose of the word क्या है? वचन का एक मुख्य और प्राथमिक उद्देश्य क्या है? कि विश्वासी के हृदय में जाए, उसको विश्वासी के हृदय में रहना है। और इसीलिए परमेश्वर ने अपने वचन को भेजा है। समझे प्यारो, हम वचन को इसीलिए भेजा है कि वो हमारे हृदय में आकर बसे। यह उसका सही मकसद है परमेश्वर का वचन भेजने का। क्या उस मकसद को आप पूरा कर रहे हो कि नहीं? फिर हम बहुत कुछ चाहते हैं, ये हो जाए ना, वो हो जाए ना, यहाँ का उधर ना, उधर का उधर हो जाए, सब दुनिया बदल जाए हमारे आसपास, पर कैसे बदलेगी? हमारे पास तो समय ही नहीं है परमेश्वर के वचन की ओर ध्यान देने के लिए, जबकि सब कुछ परमेश्वर के वचन के द्वारा ही बनना तय हुआ है। पता है आपको, हमारी पृथ्वी और ये पूरा ब्रह्मांड परमेश्वर ने, हम सीखे कि वचन के अपने शब्दों के द्वारा बनाया। शून्य सृष्टि में बदल गया। कैसे? एक गाना है ना, तेरे कहने से, तेरे वचन से, तेरे बोलने से शून्य सृष्टि में बदल गया। हाँ प्यारो, सृष्टि में तब्दील हो गया शून्य। आपके जीवन में भी आप देख रहे हो शून्य, सब कुछ खत्म हो चुका है, आप अब जीरो पर आकर रुक गए हो वापिस। अब आपको आगे कौन बढ़ा सकता है पता है? प्रभु का वचन। मैं ये बोलूंगा कि यीशु बढ़ा सकते हैं, पर किस माध्यम का उपयोग करके बढ़ाएंगे? तो परमेश्वर का वचन, प्रभु का वचन, ये Bible, इसके द्वारा वो आपको आगे बढ़ाएंगे। ये समझ लीजिएगा प्यारो, बहुत अच्छे से। किसी की आ, हाथ तले रहना, हाँ भाई इनके इनके शरण स्थान में रहेंगे तो हम आशीषित हो जाएंगे, इनके साथ अच्छा संबंध रखेंगे तो हम आशीषित हो जाएंगे, इनके हाथ नीचे हम रहेंगे तो हम बहुत ऊपर आएंगे। मैं ये चित्र बताऊंगा, अगर हम इसके नीचे रहेंगे तो हम आशीषित होंगे, इसके बगैर कुछ नहीं है। इसी ने आपको और मुझको बनाया है प्यारो। हालेलुया। सो हर एक ऐसी चीजों से हमें शुद्ध होना है अगर आप आगे बढ़ना चाहते हो। जो मकसद परमेश्वर ने आपके लिए रखा है, फूले फले और भी ज्यादा फले। इसका मतलब ये नहीं है कि हम बाहरी रूप से बढ़े। हाँ भाई साइकिल थी तो बाइक आ जाए, और बाइक से फिर गाड़ी आ जाए, और गाड़ी से फिर कुछ और आ जाए, एरोप्लेन आ जाए, और एक घर से दो घर हो जाए। प्रभु ने इसके लिए नहीं चुना है प्यार। <laughs> ये सब बातें प्रभु की योजना में है, है ना। पर प्रभु हमारे आत्मिक आयाम की बात कर रहा है। हम हम संतान से, बच्चों से पुत्र बने। प्रभु ये चाहता है। क्या चाहता है? हम संतान से पुत्र बने। गलातियों की पत्री आप निकाले, मैं ये ये वचन इस इसमें नहीं है, पर मैं फिर भी मैं इसको पढ़ना चाहूंगा। गलातियों की पत्री देखिए, चौथा अध्याय और उसकी सातवीं आयत, छठी भी पढ़ता हूं। तुम जो पुत्र हो, इसलिए परमेश्वर ने अपने पुत्र के आत्मा को जो हे अब्बा पिता कहकर पुकारता है, हमारे हृदय में भेजा है। पवित्र आत्मा कहाँ है? स्वर्ग में। पवित्र आत्मा कहां पर है? स्वर्ग में ना। पवित्र आत्मा आज इस संसार में है और वो है विश्वासियों के हृदयों में।
ये, ये वास्तविक सत्य है प्यारो। लोग ये नहीं समझते, इसलिए गलत प्रार्थनाएं भी करने लगते हैं। पर हमें सत्य को पकड़ना है। यूं ही Bible पढ़ते रहेंगे, सत्य निकल जाएगा हाथ से, पता भी नहीं चलेगा। You will miss all maximum truth of the Bible. पर वो सच्चाई को खींच लेना है, हमें समझ लेना है, ताकि हम उसकी वास्तविकता में हमारे जीवन को बिताएं, है ना। तो क्या लिखा है यहाँ पर? हृदय में भेजा है इसलिए, हृदय में भेजा है इसलिए अब तू दास नहीं परंतु क्या है, पुत्र है। और जब पुत्र हुआ तो परमेश्वर के द्वारा वारिस भी हुआ। पुत्र, पुत्र हुआ तो वारिस हुआ, मतलब वो दास के समान ही रहेगा। पुत्र होने के बावजूद वो दास हो जाएगा। क्यों भाई? क्योंकि वो कहां पर है? देखो रोमियो की पत्री आठवां अध्याय, ये भी आज के वचन से बाहर अलग है। ये रोमियो की पत्री आठवां अध्याय, यहां पर क्या बताया है? तेरहवीं आयत से मैं पढ़ता हूं आगे। क्योंकि यदि तुम शरीर के अनुसार दिन काटोगे तो मरोगे। पता है ऐसा कुछ बोला गया था बहुत सालों पहले, Bible में हम उत्पत्ति पढ़ते तो वहां पर कि तुम ये फल खाओगे तो मर जाओगे, पर वो शारीरिक मृत्यु की बात नहीं थी, है ना, स्पिरिचुअल डेडनेस की बात थी। और वहां पर आदम हवा ने वो फल खाया जिसकी मना की गई थी। यहां पर ऐसा ही है, हमारा जीवन यीशु मसीह में कैसा है? अगर हम सांसारिक रीति से जीवन बिताना तय करते हैं कि हम वो पसंद करते हैं शरीर के अनुसार, ये स्क्रीन पर है, शरीर के अनुसार दिन निकालते हैं शरीर के अनुसार, तो हम मरेंगे। भले आत्मा हमारे भीतर है, हम, हम दास की नाई जिएंगे। दास को कुछ नहीं मिलता है, फिर वो बंधा का बंधा रह जाता है। क्या हुआ है, क्या लिखा है आगे? यदि आत्मा से देह की क्रिया को मारोगे तो जीव। अब आत्मा भी, आत्मा से देह की क्रिया को मारेंगे तो आत्मा कैसे मारेगा? आ गया है तो अपने आप मारना शुरू कर देगा? नहीं, उसको हमारा सहयोग चाहिए पवित्र आत्मा को। तो यह कैसे हो संभव है कि हम वचन का मनन करें, मेडिटेशन ऑफ द वर्ड, प्रभु के वचन के लेकर हम बैठे सोचे। इसलिए प्रभु ने, यीशु मसीह ने अपने उपदेश में एक बात सिखाई है कि यदि तू प्रार्थना, जब तू, सॉरी, जब तू प्रार्थना करे तो क्या कर, अपनी कोठरी में जा और द्वार बंद कर और गुप्त में प्रार्थना कर। वो बात वहां पर लिखी है। तो ये पर्सनल रिलेशनशिप की बात है, एक संबंध को बढ़ाने की बात है।
और लिखा है इसलिए कि जितने लोग परमेश्वर के आत्मा के चलाए चलते वे ही परमेश्वर के पुत्र है। कौन परमेश्वर के पुत्र है? कौन परमेश्वर के पुत्र है? आत्मा के। आत्मा कैसे चलाएगा? आत्मा परमेश्वर के वचन को हमारे भीतर से लाएगा, वो वो रिमाइंड करेगा। पवित्र आत्मा की एक सेवकाई है, मिनिस्ट्री है कि स्मरण में लाना। वो हमें सब कुछ बातें स्मरण में लाता है कि ऐसा कहा गया है, ऐसा लिखा है, तूने उस दिन क्या पढ़ा था, आज सुबह तूने क्या पढ़ा, ऐसा नहीं कर सकता है तू। और ये ये आवाज पवित्र आत्मा की। और जब हम उसको सुनकर ऐसा चलते हैं तो हम उसके पुत्र हैं, और पुत्र होने के नाते हम वारिस ठहरते हैं और आशीषों के हकदार होते हैं। नहीं तो बहुत सारी आशीषें अभी भी वैसी पड़ी है जिस अनयूज्ड, अभी भी उसका इस्तेमाल नहीं हो पाया है। सही है प्यारो। आठवां अध्याय उनतीसवीं आयत यहां पर लिखा है, जिनको प्रभु ने बुलाया अपने पास, ऐसा लिखा है, क्योंकि जिन्हें उसने पहले से जान लिया है उन्हें पहले से ठहराया भी है कि उसके पुत्र के स्वरूप में हो। हमारे लिए क्या ठहराया गया है? बोलिए मेरे पीछे, मेरे लिए यह ठहराया गया है कि मैं उसके पुत्र के स्वरूप में बनूं। यस, उसका पुत्र मतलब यीशु मसीह के जैसा मैं बनूं, यह मेरे लिए प्रभु ने ठहराया है। मतलब उस शुद्धता के आयाम तक, उस पवित्रता के आयाम तक पहुंचने के लिए मेरा सफर, ये प्रोसेस, ये ये लंबा सफर, ये प्रोसेस किस पर आधार रखता है? मैं कितना प्रभु के वचनों में समय बिताता हूं। मेरी चंगाई। और पंद्रहवां अध्याय यूहन्ना रचित और उसका सातवीं आयत में लिखा है, यदि तुम मुझ में बने रहो और मेरा वचन तुम में बना रहे, तो लिखा है तो जो चाहो मांगो और वह तुम्हारे लिए हो जाएगा। अरे पास्टर क्या बात करते हो, आप ही की दुआ सुनी जाती है, तो हर बार हमने देखा है, हम करते हैं तो नहीं सुनी जाती, ऐसा नहीं है। अरे प्यारो, सच में ऐसा नहीं है, प्रभु पक्षपाती नहीं है। बहुत कुछ ऐसा है जो बिन मांगे प्रभु हमें दे देता है प्यारो, और बहुत कुछ ऐसा है जिसके लिए प्रभु हमारी ओर देखता है। सुबह हुई, ये मेरा बेटा कहाँ गया, ये मेरी बेटी कहाँ गई, ओ दोपहर के दो बज गए, अभी तक वो आया नहीं है। शाम होने आई, ओ वो आ गया, बहुत थक गया है, मेरे ख्याल से अब तो सो जाएगा, खाना खाकर सो जाता है। प्रभु देखता है दूसरे दिन, मतलब आप समझ रहे हो प्यारो, प्रभु कुछ बातें तो बिन मांगे दे देता है, पर बहुत कुछ ऐसा है जो हमें पजेस करना है, हमें हमारा है फिर भी हमारे पास नहीं है। ऐसी आशीष है, हम, हम पुत्र होने के बावजूद हम दास की नाई जीवन जी रहे हैं, बंधुआई में जीवन जी रहे हैं, बंधनों में फंसे हुए जीवन जी रहे हैं, आशीषों से दूर जीवन जी रहे हैं। इसका यही रीजन है प्यारो कि हम अपने आप को वचनों में नहीं ले जाते हैं, वचन को पढ़ने में, उसको मेडिटेट करने में ध्यान नहीं देते हैं। वचन तुम में बना रहे। समझ में आया प्रभु के वचनों का मकसद? अभी हमने सीखा कि बोने वाला बीज, वो बीज कहाँ जाता है? जमीन में डालता है। और जमीन क्या है? वो जमीन हम है, हमारा हृदय है। और यहाँ क्या लिखा है दूसरी बार, कंफर्मेशन ऑफ द वर्ड, कि वचन कहाँ रहना चाहिए? मेरे हृदय में। वचन लिखा इसलिए लिखा है कि तुम में बना रहे। कोई चीज को रखनी होती है, बना रहने का मतलब है कि वो एक अविरत निरंतर रूप से बना रहे। आज है और कल गायब हो गया ऐसा नहीं है, पर वो निरंतर रूप से वहां रहे, बना रहे, एक के बाद एक वचन। और जब हम इस प्रकार से हमारे जीवन को बनाते हैं तो उसको बोलते हैं कि हम, अ, कह सकते हैं कि एक वचन के आयाम पर अपने जीवन को बांधना नहीं, एक, एक आदत। आज एक ऐसी संस्कृति की जरूरत है कि जो लोग वचन से, जिनका बोलना वचन हो, जिनका सोचना वचन हो, जिनका चलना वचन हो, जिनका काम करना वचन हो, ऐसे लोगों को प्रभु देखना चाहता है आज। पुत्र प्रकट हो, क्योंकि सृष्टि उन्नीसवें आयत आठ और उन्नीस रोमियो, सृष्टि बड़ी आशा भरी दृष्टि से परमेश्वर के पुत्रों के प्रकट होने की बाट जो रही है, उनकी रिवील होने की, जाहिर होने की बाट देख रही है। तो प्यारो, बहुत कुछ है जो प्रभु हमसे, हमारे द्वारा इस संसार में करना चाहता है, पर वो हमारे ऊपर डिपेंड है कि हम कितना प्रभु को समय देते हैं। कलीसिया के लिए अगर कोई माध्यम रखा गया है शुद्धिकरण का, तो वो है वचन। मेरे साथ निकाले इफिसियों की पत्री पांच और पच्चीस छब्बीस। इफिसियों पांच पच्चीस छब्बीस, इफिसियों की पत्री पांचवा अध्याय यहां पर आधे से मैं पढ़ता हूं 25वां अध्याय, उसकी आधी है, जैसा जैसा मसीह ने, बराबर, जैसा मसीह ने भी कलीसिया से प्रेम करके अपने आप को उसके लिए दे दिया। क्यों दे दिया? कलीसिया से प्रेम करके यीशु मसीह ने अपने आप को उसके लिए दे दिया कि उसको, बोलिए कि उसको, किसको? कलीसिया को। कौन है कलीसिया? आप और मैं, विश्वासी व्यक्ति की बात है, जिन्होंने उद्धार पाया है, यीशु मसीह की सुसमाचार को ग्रहण किया है और बपतिस्मा पाकर यीशु के पीछे चल रहे हैं। आप और मैं वो कलीसिया है। तो प्यारो, कलीसिया के लिए क्या है योजना? देखो बहुत ध्यान से पढ़े। उसको वचन के द्वारा जल के स्नान से शुद्ध करके पवित्र बनाए। आत्मा को पवित्र बना दिया है प्रभु ने उसके लहू से, पर हमारे जीवन को, हमारे अस्तित्व को, हमारे प्राणों को, हमारे जो प्राणों में क्या सम, समावेश होता है, हमारी सोच, विचार, हमारे व्यवहार, हमारी इच्छा, ये सब चीजें हमारे प्राणों में है। कोई बोलता है नहीं ये बहुत अच्छा है, ये बहुत भला है, ये बहुत अच्छी बातें बोलता है, नहीं तो ये ये इंसान का व्यक्तित्व किन बातों पर आधार है? प्राण। देखिए, आत्मा, प्राण और शरीर, तीन भागों का बना हुआ हम हम है। हकीकत में आप और मैं कौन है? एक आत्मा है, spirit. We we are spirit, I am a spirit, I have a soul, मेरे पास प्राण है और मैं शरीर में वास करता हूं। इसीलिए ये शरीर एक दिन खत्म हो जाने वाला है, टेम्पररी। मैं यहां वास कर रहा हूं, पर एक दिन मैं उसके पास जाने वाला हूं। समझ में आ रहा है आपको? मेरे साथ रहिएगा प्यारो, है ना। सो, यहां पर क्या बात लिखी है कलीसिया के लिए? वचन के द्वारा जल के स्नान से शुद्ध करके पवित्र बनाए। प्रभु ने कलीसिया को और भी पवित्रता में आगे बढ़ाने की योजना रखी है, पर वो कैसे, किस माध्यम से? परमेश्वर के वचनों से। अगर आपको वचन पढ़ने की ही आदत है, सिर्फ पढ़ रहे हो, तो प्यारो अभी भी बहुत कुछ मिस कर गए हो, अभी तक बहुत कुछ आप मिस कर गए हो। पर आप ना सिर्फ पढ़े पर उस पर गौर करे, ध्यान दे, गहराई से पढ़े उसको, उसको उसके ऊपर विचार करे, उसके ऊपर सोचे, उसके पहले क्या लिखा है, उसके बाद में क्या लिखा है, और उसके अंत, उसके मध्य में क्या लिखा है। नहीं समझ में आता है तो वचन को तोड़े, जैसे रोटी को हम तोड़ कर खाते, सीधी मुंह में नहीं डूचा बना के डाल देते, ऐसा नहीं करते हम, तोड़ कर थोड़े थोड़े छोटे छोटे टुकड़े कर कर हम खाते हैं। वैसे ही वचन को तोड़िए आप, आधा आधा करके, कोई वचन समझ में नहीं आता। प्रभु आपसे बात करेगा, व्यवहार करेगा प्यारो, और उसको बोलते हैं मनन करना।
यिर्मयाह ने एक जगह लिखा है कि मैंने तेरे वचन को खाया और वो मुझे मधु से भी मीठे लगे। हाँ, कितनों को मधु से मीठे लगते मुझे पता नहीं। देखिए, ये वचन मनोरंजन के लिए नहीं है, हमें बहलाने के लिए नहीं है। ओहो, उस साहब ने तो कितना अच्छा वचन बोला, जबरदस्त, माइंड ब्लोइंग, हिला दिया, सुलगा दिया, आग लगा दी, तोड़ डाला, फोड़ डाला, और दो ही दिन में गायब वो भाई भी, वो भी कहीं उड़ गए। कहाँ गया वचन? ये, ये भावनाओं में रहना छोड़ दे प्यारो। पहले तो अगर आप सच में परमेश्वर के पुत्रों के समान प्रकट होना चाहते हो तो ये भावनाओं में जीना छोड़ दे। वचन को जैसा है वैसा ही आप लो, है ना, और उसको, उसके ऊपर गौर करो, मनन करो, क्योंकि उठना बैठना चलना फिरना, वचन पर गौर करोगे तब जाके कुछ वचन अंदर जाएगा और यहां से यहां से यहां तक जाके जड़ पकड़ेगा, और जड़ पकड़ेगी ना वो ही टिका रहता है। जब तूफान आता है ना, बहुत सारे पेड़ गिर जाते हैं क्योंकि उनकी जड़ें कमजोर होती है या तो गहरी नहीं होती है, उनका फाउंडेशन मजबूत नहीं होता है। जड़ें ग-, जितनी गहरी उतनी मजबूती, उसकी स्ट्रेंथ, उसकी ताकत उतनी ही ज्यादा रहती है। ताकत किसी रिश्तों में नहीं है, ताकत किसी के सानिध्य में नहीं है, ताकत किसी के साथ रहने में नहीं है, यीशु और इसके वचनों के साथ रहने में है ताकत। मैंने अनुभव किया है ये मेरे जीवन में प्यारा। मैं, मैं, मैं करना नहीं चाहता हूं, पर वचन में ही हम ध्यान में, ध्यान में लिए हम सीखने बैठे प्यारो, सीखना चाहते हैं। मैं नहीं चाहता हूं कि आप ऐसे ही, अ, दिल बहला कर खड़े होकर चले जाए, वापिस हफ्ते बाद आप मिलो और फिर पता नहीं हम कैसे वैसे के वैसे चले जाए। पर कलीसिया के लिए मूल बात यह है कि कलीसिया को पवित्रता में बढ़ाने के लिए, शुद्ध बने रहने के लिए अगर कोई बात है तो वो है यीशु का वचन। सिर्फ पश्चा-, पश्चाताप की दुआ काफी नहीं है। हम बार-बार प्रार्थना कर लेते हैं ना, ओ यीशु मुझे माफ कर दे, मुझे माफ कर दे, माफ कर दे, तेरे लहू से शुद्ध कर दे। ये प्रार्थना कब तक करते रहोगे प्यारो आप? वचन के द्वारा शुद्धिकरण लाने की योजना है परमेश्वर की। तो प्रभु के, प्रभु के मन में प्रभु ने ये सिद्धांत ये रखा है कलीसिया के लिए कि वचन के द्वारा शुद्धिकरण लाया जाए। और ये क्यों शुद्धिकरण? देखिए शुद्धिकरण क्या लाता है, मेरे साथ रहिए आप। शुद्धिकरण क्या लाता है, क्या लेकर आता है, सुनिए ध्यान से सुनिए। 27वीं आयत, इफिसी 5 और 27। और उससे मतलब कलीसिया को एक तेज, ऐसी तेजस्वी कलीसिया बनाकर अपने पास खड़ी करे जिसमें न कलंक, न झुर्री, न कोई और ऐसी वस्तु हो, वरन पवित्र और निर्दोष। एक तेजस्वी कलीसिया। हालेलुया।
तेजस्वी का मतलब है ग्लोरियस, महिमावंत। मतलब आप समझ रहे हो, वचन में महिमा छिपी हुई है। हालेलुया। वचन में महिमा छिपी हुई है। और जब आप वचन को पढ़ोगे, उस पर ध्यान करोगे, तब वो महिमा रिलीज होगी, तब वो महिमा बाहर आएगी। और क्या होगा? आप एक, एक अलग जीवन संसार के सामने पेश करोगे, ऐसा जीवन जिसको देखकर संसार के लोग आश्चर्यचकित हो जाएंगे। ओह, ये व्यक्ति यीशु मसीह के लिए क्या बोला था उन फरीसियों ने? अरे ये तो सुथार का बेटा है, अरे इसकी बहनों बहनें तो कहां से आ गया भाई? वचन, परमेश्वर का वचन प्यारो। प्रभु यीशु मसीह भी परमेश्वर की संगति में रहे थे प्यारो, पता है? प्रभु यीशु मसीह भी उस संगति में हमेशा रहे। आज हमारे लिए संगति, उपस्थिति क्या है पता है? परमेश्वर का वचन। अब ये, ये बात आप बखूबी समझ लीजिए और स्वीकार कर लीजिए कि मेरी पवित्रता के लिए, शुद्धता के लिए और मुझे महिमा से महिमा, आयाम पर आयाम बढ़ाने के लिए, तेजस्वी और महिमावंत बनाने के लिए अगर कोई माध्यम है तो वो है परमेश्वर का वचन। आपको किसी इंसान के फेवर की आवश्यकता नहीं है ऊपर उठने के लिए। कलीसिया को ऊपर उठने के लिए किसी के फेवर की जरूरत नहीं है। ऑलरेडी फेवर परमेश्वर का मिल गया और वचन हमारे हाथ में आ गया है। जरूरत है हम वचन में पढ़े और वचन में देखे। देखिए पुराने नियम की और भी अगर आप ध्यान दे जाना चा, लेना ले जाना चाहो तो मैं प्रभु के दास से कहूंगा कि वो एक स्क्रीन शेयर करेंगे। आ, आ, वो स्क्रीन शेयर करें तब तक एक आयत पढ़ते हैं। निर्गमन, पुराने नियम, हाँ पुराने नियम में निर्गमन चालीसवां अध्याय आप खुला रखें। निर्गमन चालीसवां अध्याय, देखिए यहां पर कुछ हुआ था। हम्म, चालीसवां अध्याय, यहां पर मिलाप वाला तंबू बनाने को बोला गया है। इस वचन की के बैकग्राउंड अगर देखें तो मिलाप वाला तंबू तैयार हो गया है और प्रभु ने बहुत छोटी छोटी डिटेल बोली थी कि ऐसा करो, ऐसा करना, आंगन ऐसा होना चाहिए, पवित्र स्थान ऐसा होना चाहिए, उसका पर्दा ऐसा होना चाहिए, उसके आगे आंगनों में ये होना चाहिए। नहीं, ये ये पूरी डिटेल और वो किस मटेरियल से बना होना चाहिए, सारा डिटेल आप निर्गमन पढ़ोगे तो उसमें ये सब कुछ वर्णन किया है।
अब, अब ये सब हो गया, फिर क्या हुआ? ये, ये बने उससे पहले प्रभु ने मूसा को ये बात बोली कि मिलाप वाला तंबू बनाना है ताकि मैं लोगों के बीच में वास करूं। हेलो, समझ में आ रहा है? प्रभु की योजना, प्रभु की इच्छा यह है कि वो हमारे बीच वास करे, वो हमारे बीच रहे। पर पुराने नियम में क्या था जिसकी जो, जो अड़चन के रूप में था, क्यों प्रभु का निवास उनके बीच, उनके, उनके बीच नहीं पहुंच सकता था? तो यहां पर यह बात, अ, हम देख, देख लेते हैं। चौंतीसवां आयत, निर्गमन चालीस और चौंतीस अभी स्क्रीन पर था। तब बादल मिलाप वाले तंबू पर छा गए और यहोवा का तेज, मतलब यहोवा की ग्लोरी, महिमा, निवास स्थान में भर गया और बादल मिलाप वाले तंबू पर ठहर गया। और क्या हुआ? यहोवा का तेज निवास स्थान में भर गया। इस कारण यहोवा का तेज निवास स्थान में भर गया, इस कारण मतलब परमेश्वर की पवित्र उपस्थिति वहां पर आई, इस कारण क्या हुआ? मूसा उसमें प्रवेश न कर सका। मतलब प्रभु ने मिलना तो चाहा पर अंदर तो कोई जा ही नहीं सकता है। जस्ट इमेजिन, आप, आप एक कल्पना करो कि आपने बहुत मेहनत करके एक घर बनाया है और अब उस घर का ओपनिंग रखा है, और जब ओपनिंग किया जाता है आप उस घर में प्रवेश कर ही नहीं पाते हो, तो, तो क्या होगा? आप उस घर में प्रवेश कर ही नहीं पाते हो, क्या हालत हो जाएगी? तो उसका बनाने का मकसद क्या रहा फिर? प्रभु ने यहां पर यह बात बहुत स्पष्ट की कि ये, ये प्रवेश नहीं कर पाया, पर प्रवेश कर पाए इसलिए परमेश्वर ने कुछ बातें रखी, और वो है लेवीय व्यवस्था। मेरे ख्याल से वो स्क्रीन सिलवान पे आप शेयर कर पाओ तो कीजिएगा। लेवीय व्यवस्था, एक पन्ना पलटिएगा तो लेवीय व्यवस्था आपके सामने आ जाएगी। नहीं, आपके सामने यहां दिखाई दे रहा है कि लेवीय व्यवस्था में क्या बातें थी, क्या दिया परमेश्वर ने। मूसा प्रवेश नहीं कर पाया इसलिए क्या दिया। हाँ, थोड़ा लेफ्ट साइड अपर कॉर्नर वहां पर ले जाइएगा। लेफ्ट साइड अपर कॉर्नर अगर हो पाए तो हो पाए तो आप देख पाओगे इस स्क्रीन में कि एकदम ऊपरी कॉर्नर में लेफ्ट साइड पर, बाएं, बाएं साइड पर, वहां पर मूसा का वो बताया गया है कि वो पवित्र स्थान के बाहर है, अंदर नहीं जा पाया है। तो प्रभु ने यहां पर कुछ नियम रखे। क्यों?
आराधना मतलब उसकी उपस्थिति में जाना, धर्म विधियों से संबंधित कुछ नियम रखे, कैसे बलिदान चढ़ाए जाए उसके कुछ नियम रखे। बहुत सारा लेवीय व्यवस्था आप पढ़ोगे तो उसमें नियम ही नियम पाओगे आप। आपको ये करना है, ये करना है, तो ऐसा करना है। आ, सात पर्व भी प्रभु ने दिए वहां पर। आ, नैतिक शुद्धता में वो बने रहे उसके लिए भी परमेश्वर ने कुछ नियम दिए कि भाई कैसे जीवन जिया जाए, कैसे गरीबों की मदद की जाए, नहीं कैसे व्यभिचार से दूर रहा जाए, कैसे मतलब नैतिक शुद्ध जीवन जिया जाए, इसलिए भी प्रभु ने कुछ नियम दिए वहां पर, कुछ निर्देश दिए वहां पर। मतलब लोगों को आराधना करने का और जीवन जीने का तरीका प्रभु ने इन नियमों के द्वारा सिखाया। ये नियम बांधने के लिए नहीं था कि सजा करने के लिए नहीं दिए परमेश्वर ने ये नियम कि भाई हाँ छड़ी लेके मैं खड़ा रहता हूं, जो कोई भी अगर वो ट्रैफिक पुलिस की तरह कौन है जो नियम को तोड़ रहा है उसको पकड़ो, पेनल्टी करो, मारो ना। प्रभु ने मारने के लिए, सजा कर देने के लिए ये पुराना नियम नहीं दिया, ये ये लेवीय व्यवस्था इसलिए नहीं दी थी, पर ये इसलिए दी प्यारो, वो हम देखना चाहेंगे कि हम उसके साथ बने रहे। नहीं, बहुत सारे नियम है इसके अंदर, आप देखो तो हमारे सोच विचार बदल जाए, उनके सोच विचार, उनका नजरिया बदले, लोगों के साथ व्यवहार करने का तरीका बदले, खाने का, इवन खाने का तरीका भी बदल जाए। दुनिया में लोग ना जाने क्या क्या खा लेते, पर परमेश्वर के लोगों के लिए प्रभु कभी भी पेटू बन जाए ये नहीं पसंद करता है। सच में प्यारो, भुक्कड़ और पेटू लोगों से प्रभु नफरत करता है। Bible में ये बात लिखी है। मुझे बस ये ही खाना है। बहुत सारे लोग खाने में अपना समय जाया कर देते, प्रभु के वचनों के लिए समय नहीं होता है। बस खाना खाना खाना, उधर जाना है, ये गली जाना है, वो गली जाना है, उस दुकान जाना है, कल मैं ये यहां जाऊंगा। पर कभी हम ये नहीं सोचते कि कल मैं उपवास के साथ वचन को पढ़ने के लिए बैठूंगा ताकि वचन की सच्चाइयों को मैं मेरे में ले सकूं। प्यारो, यहां पर प्रभु ने ये बात दी। मेरे ख्याल से 600, 650 से भी ज्यादा आज्ञाएं पुराने नियम में उस पांच पुस्तकों में दी गई थी। और उन आज्ञा, वो आज्ञा इसीलिए दी गई थी कि प्रभु के लोग भटक ना जाए और प्रभु के लोगों का सोचना, विचार करना, सब कुछ, उनका पूरा आचार विचार बदल जाए, उनकी मनोवृत्ति में भी नए हो जाए, बदल जाए। प्रभु ने ये चाहा, इसलिए सात पर्व दिए। और ये सात पर्व एक साल में अलग अलग सीजन में अलग अलग समय पर आते हैं और उन पर्वों के लिए तैयारी भी थी, वो सब कुछ इसमें लिखा है। तो इसका मतलब क्या, प्रभु यह चाहता है कि उसके बच्चे, उसके पीछे चलने वाले लोग, उसकी प्रजा हमेशा तैयार रहे, हमेशा उससे जुड़ी रहे, हमेशा कनेक्टेड रहे।
पिछले वचनों में हमने सीखा था कि अनंत जीवन क्या है। अनंत जीवन किसी की मौत के बाद शुरू नहीं होता है। अनंत जीवन तो जिस क्षण से हम यीशु मसीह को ग्रहण कर लेते हैं उसी क्षण से शुरू हो जाता है। और आगे बढ़कर थोड़ा और सीखा था कि अनंत जीवन मतलब परमेश्वर के साथ का क्लोज क्लोज करीबी रिश्ता। वो करीबी रिश्ता कैसे आएगा? इन वचनों के द्वारा। हम बोलते तो बहुत कुछ है, गाते तो बहुत कुछ है, पर रिश्ता कहाँ है? क्लोज रिलेशनशिप कहाँ है? प्यारो प्यारो अपने जीवन की ओर गौर करें, वचनों को कितना स्थान दे रहे हैं। इनको प्रभु ने इतने सारे नियम दिए क्योंकि आगे कनान में पहुंचना था, बहुत बड़ी लड़ाइयां लड़नी थी वहां पर, बहुत बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे कदावर लोग थे वहां पर, यूं ही सब कुछ हाथ में नहीं आ जाने वाला था, उनको लड़ना था, हासिल करना था। और इसलिए प्र-, और वो तभी हो सकता था कि प्रभु उनके साथ रहे, और वो तभी रे-, हो सकता है प्रभु उनके साथ रहे कि वो वचन के नियमों पर रहे, बने रहे। इसीलिए, आ, पुनर्नियम एक आयत हम पढ़ना चाहेंगे। पुनर्नियम में बत्तीसवां अध्याय, पुनर्नियम 32 और 46 47 पढ़ेंगे। पुनर्नियम 32 46 47, मतलब व्यवस्था विवरण, सॉरी ड्यूटेरोनॉमी 32 और उसकी 46 और 47 आयत लिखा है, तब उसने उनसे कहा, मतलब मूसा ने, जितनी बातें मैं आज तुमसे चिता कर कहता हूं उन सब पर अपना अपना मन लगाओ। क्या लिखा है? उन लोगों को प्रभु ने सिंपली डूज एंड डोंट्स ऐसे रूल्स नहीं दे दिए थे जो स्कूल में देते हैं ना, ये मत करो वो मत करो, घर में वो बोलता है ना पापा मम्मी ये मत करो वो मत करो, पर ये उनके लिए कुछ एक और समझ से दिए गए थे। देखो आगे लिखा है, क्या लिखा है? अपना मन लगाओ। कितना मन लगाते हो आप? मन लगाओ। कहां मन लगाते हो? कहां मन लगाया है? आज तो मन लगाया है भाई, जबरदस्ती बैठना पड़ा है, सभी लोग बैठे हैं, अच्छा दिखना है मुझे, और नहीं तो ये क्या सोचे मेरा भाई, मेरा माँ, मम्मी पापा सब लोग क्या सोचेंगे, मुझे तो मन लगाना दिख-, दिखाना पड़ेगा भाई, हाँ मैं अच्छा हूं। लिखा है उन सब पर अपना मन लगाओ और उनके अर्थात इस व्यवस्था की सारी बातों के मानने में चौकसी करने की आज्ञा अपने बच्चों को दो। ओ अपने बच्चों को दो। अगर आप मन नहीं लगाओगे तो क्या बच्चों को दोगे? आपकी आने वाली पीढ़ी क्या फल लाएगी इस दुनिया में, क्या रखेगी आपकी आने वाली पीढ़ी? जवान लोग सुन लो, कल को आपकी शादियां होगी और आपके बच्चे होंगे, कैसी पीढ़ी इस संसार को आप देना चाहोगे? मैं कभी भी ऐसी पीढ़ी नहीं देना चाहता हूं इस संसार को कि जो, जो बस संसारिकता में लोगों को ले जाए। बच्चों को दो, क्या दो? इन आज्ञा को मान, चौकसी करके, मतलब मानने की चौक, मानने में चौकसी करने की आज्ञा अपने बच्चों को दो। क्योंकि देखो मूल बात यहां लिखी है, ये डूज एंड डोंट्स नहीं थे, ये लेवीय व्यवस्था और सब, ये खाली कहने के खातिर भाई ये करना वो करना, ऐसा नहीं वैसा नहीं, बस खाली बोलने के लिए नहीं दिए थे। पर लिखा है क्योंकि यह तुम्हारे लिए व्यर्थ काम नहीं। ये मन लगाना, बच्चों को सिखाना व्यर्थ काम नहीं है। क्या लिखा है? परंतु तुम्हारा जीवन ही है। हालेलुया, यही तो हमारा जीवन है। संसार के लोगों में ये जीवन नहीं है। वो तो कुछ और देखेंगे, कुछ कहीं और मन लगाएंगे, कहीं और घूमेंगे फिरेंगे, कुछ और करेंगे ना ऐश करेंगे, है ना। संसार में यह है, शारीरिकता हमेशा कलीसिया के विरोध में खड़ी रह जाती है, प्रभु से दूर ले जाती है, भटका देती है। सोचे प्यारो, हम कहाँ जा रहे हैं, कितना ध्यान दे रहे हैं वचनों में, क्या ऐसी आदतें हमने विकसित की है हमारे आत्मिक जीवन में कि हम, हम गहरे में, गहराई में चले जाए। प्रभु तो हमारी ग्लोरी बढ़ाना चाहता है, यस, कलीसिया को तेजस्वी बनाकर पेश करना चाहता है, पर उसकी उस प्रोसेस की शुरुआत तो इस संसार में है। ये प्रोसेस तो इस संसार में होने वाली है। क्या आप इस प्रोसेस में हो? मेरा आपसे प्रश्न है, क्या आप इस प्रोसेस में हो? अपने आप को तेजस्वी और महिमावंत बनाने की प्रक्रिया में क्या आप हो? और ये प्रक्रिया है वचन में मन लगाना, वचन में मन लगाना, प्रभु के चरणों में बैठना।